Hello student, I welcome you all my YouTube channel MSG Career Point. Now I am going to describe you class 8 English chapter number 8, and this chapter name is A Lesson in Life from a Beggar. Means एक भिखारी के जीवन से एक सीख, भिखारी के जीवन से एक सबक। तो एक भिखारी के जीवन से क्या सीख मिली इस स्टोरी के माध्यम से हम आज देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सप्लेनेशन। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें ताकि नेक्स्ट चैप्टर जब भी मैं अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक, चलिए देखते हैं। Do we appreciate things in life as often as we criticize them? कहा जा रहा है जिन चीज़ों को हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, जिस तरीके से मीन्स जिस तरीके से चीज़ों की हम आलोचना करते हैं, क्या हम उनकी प्रशंसा भी करते हैं? When we complain about our difficulties, जब हम कभी अपनी समस्याओं की शिकायत करते हैं, अपनी परेशानियों को बताते हैं, do we care about how others live, क्या हम उसी तरीके से दूसरे के जीवन के बारे में भी कभी सोचते हैं? Would you who would tell us whether our perception, opinion and belief about the world it peoples are right or wrong? कह रहा है कौन आपको बताता है अपने ओपिनियन को, राय को, बिलीव को, that words it people are right or wrong, लोग गलत हैं या सही हैं, आपको कोई बताता है अपनी राय को, ओपिनियन को? Some little incident in life really can teach us that important lesson. कहा जा रहा है जीवन की कुछ छोटी बड़ी घटनाएं ऐसी होती हैं जो हमें कुछ न कुछ सीख दे जाती हैं, कुछ न कुछ अच्छे सबक सिखा कर जाती हैं, कुछ न कुछ ज्ञान देती हैं। As Meena in Sudha Murty story learn, जिस तरीके से इस सुधा मूर्ति जो स्टोरी लिखी गई है इसके राइटर जो हैं सुधा मूर्ति हैं, तो सुधा मूर्ति की स्टोरी में जिस तरीके से मीना को सीख मिलती है, ठीक, तो चलिए देखते हैं मीना को कौन सी सीख मिलती है, कौन सा सबक मिलता है बेगर के जीवन से ना, एक भिखारी के जीवन से मीना किस तरीके से प्रभावित होती है।
Let start line by line explanation from here. Meena is a good friend of mine. Meena मेरी अच्छी दोस्त है। She is an LIC officer earning a good salary. वह एक एल आई सी अफसर है जो कि अच्छी सैलरी कमाती है। But there was something strange about her. लेकिन कुछ उसके बारे में अजीब सी बात थी। क्या थी अजीब बात? She was forever unhappy. वह हमेशा नाखुश रहती थी, मीन्स हमेशा दुखी रहती थी। Whenever I met her I would start to feel depressed. जब कभी भी मैं उससे मिली मैं डिप्रेस्ड हो गई हूँ। डिप्रेस्ड का मतलब होता है निराश हो गई। जब कभी भी मैं उससे मिली तो निराश हो गई। It was as though her glooms and cynicism had a way of spreading to other. ऐसा लगता है जैसे उसकी ग्लूम मीन्स जो उसका दुख है, और साइनिसिज्म मतलब होता है tendency of being gloom, being sad, means दुखी होने की जो उसकी प्रवृत्ति है वह दूसरों में फैल जाती है, मीन्स दूसरे उससे प्रभावित होकर के वो भी दुखी हो जाते हैं। Clear. She never had anything positive to say on any subject of about any person. वह किसी भी व्यक्ति अथवा सब्जेक्ट पर कभी भी पॉजिटिव नहीं रहती थी। फॉर इंस्टेंस, एग्जाम्पल के तौर पर, I might say to her, मैंने जब उससे कहा, Meena did you know Rakesh has come first in his school. जब मैंने मीना से कहा कि मीना क्या तुम जानती हो कि राकेश अपने स्कूल में फर्स्ट आया है, तो Meena's immediate reaction would be to belittle achievement. तो मीना का रिएक्शन था कि यह उपलब्धि तो बहुत ही बिलिटिल का मतलब बहुत ही तुच्छ है, बहुत ही छोटी उपलब्धि है। Naturally his father is a school master, she would say. तो उसने कहा कि स्वाभाविक है कि वह फर्स्ट रैंक फर्स्ट पोजीशन आएगी क्योंकि उसके पिताजी स्कूल मास्टर हैं। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, I hope आपको स्टोरी समझ में आ रही है यहाँ तक। चलिए यहाँ देखिए, इफ़ आई सेड, अगर मैं उससे बोलती थी कि Meena Shweta is a very beautiful girls isn't it, is not she. जब मैं उससे बोलती थी कि मीना क्या श्वेता एक सुंदर लड़की नहीं है, तो सी वुड बी पेसिमिस्टिक, तो वह बहुत ही पेसिमिस्टिक मीन्स निराश हो जाती थी, निराशावादी बात करती थी। कैसे, व्हेन, क्या बोलती है, व्हेन, आगे आगे देखते हैं यहाँ पर, when is a pony young, कहती पोनी मीन्स होता है बच्चों एक घोड़े का बच्चा। जब एक पोनी यंग होता है मीन्स घोड़े का जो बच्चा होता है बहुत प्यारा लगता है, तो जो छोटा होता है ही लुक्स हैंडसम, बहुत ही सुंदर दिखता है ना। It is age that matter, यह उम्र की बात है, मीन्स जो भी जिसकी उम्र जिस तरीके से बढ़ती है उस तरीके से चेंजिंग आती है ना, तो उम्र की बात है। Wait sometimes Shweta will be uglier than anyone that you know, तो थोड़ी इंतज़ार करो, श्वेता भी समय के साथ साथ और भद्दी होती चली जाएगी। मीन्स अभी तो सुंदर लग रही है, समय के साथ वो भी गंदी होती जाएगी, भद्दी हो जाएगी, कुरूप हो जाएगी ना। कहने का मतलब प्यारे बच्चों, जो मीना है वो हमेशा निगेटिव ही सोचती है, कभी पॉजिटिव नहीं सोचती थी।
आइए आगे बढ़ते हैं। Meena, it's a beautiful day, let's go for a walk. Meena के फ्रेंड कहती है मीना से, मीना बहुत ही अच्छा दिन है, चलो घूमने चलते हैं। No, the sun is too hot, I get tired if I walk too much. Meena कहती नहीं, बहुत गर्मी है बाहर, अगर मैं बाहर ज़्यादा घूमी टहली तो थक जाऊंगी, अगर मैंने ज़्यादा टहला तो थक जाऊंगी, ऐसा मीना कहती है। Beside who says walking is good for health, there is no proof. और आगे कहती है कि जो लोग कहते हैं कि टहलना सेहत के लिए अच्छा होता है, ऐसा कोई प्रूफ नहीं है, ऐसा प्रूफ नहीं है, मीना कहती है। That was Meena, जो मीना थी, she stay alone an apartment in Bangalore. वो बेंगलोर के एक अपार्टमेंट में रहती थी। As her friend her parents lived in Delhi, जबकि उसके माता-पिता दिल्ली में रहते थे। She was an only child and that had habit of complaining about anything and everything. वह अपने माता-पिता की एक इकलौती बच्ची थी जो हर चीज़ में हमेशा कंप्लेन करने की आदत, आदत रखती थी। उसकी हैबिट थी कि हर चीज़ में कंप्लेन करना, हर वस्तु में कंप्लेन करना। Naturally she was not very pleasant company, और स्वाभाविक रूप से वह किसी के साथ भी, किसी भी दोस्त के साथ कभी आनंद से नहीं रहती थी, खुश नहीं रहती थी। And nobody wanted to visit her, इसलिए कोई भी उसे देखने भी नहीं जाता था, कोई भी उससे मिलना नहीं चाहता था, इसी वजह से। ठीक, आगे बढ़ते हैं ज़रा सा, चलिए। Then, then one day Meena was transfer to Bombay and soon we all forgot about her. और एक दिन ऐसा भी आया जब मीना ट्रांसफ़र होकर के मुंबई चली गई, ठीक, और जल्दी हम सभी को भूल गई, और हम सभी भी भूल गए, कहने वाला हम सब उसको भूल गए। Many years later I found myself caught in the train at Bombay Flora Mountain. बहुत साल बाद मैं मुंबई फ्लोरा माउंटेन में ट्रेन से जा रही थी, मतलब ट्रेन से जाने का मौका मुझे मिला मुंबई फ्लोरा माउंटेन की तरफ। तो it was pouring and I didn't have an umbrella. तो उस समय पोरिंग हो रही थी, पोरिंग मीन्स होता है बच्चों वर्षा की बूंदों का टपकना, तो बरसात हो रही थी और मेरे पास छाता भी नहीं था। I was standing near a popular department store. मैं वहीं एक बहुत ही प्रसिद्ध डिपार्टमेंट के स्टोर, एक स्टोर था कोई, उसके सामने खड़ी हो गई। Waiting for the rain to subside, और इंतज़ार करने लगी कि वर्षा कब बंद हो। सडनली I spotted Meena, अचानक हमने वहीं मीना को देखा।
My first reaction was to avoid being seen by her. मेरा पहला रिएक्शन था कि मैं मीना को ना देखूं, अवॉइड कर दूं। Having to listen to her never ending complain, क्योंकि मुझे पता था, जानते हुए कि उसकी कंप्लेन कभी ख़त्म नहीं होती, इसलिए मैं चाही कि मीना से मैं न मिलूँ, अवॉइड कर जाऊँ, नहीं तो कहने का मतलब अभी मिलेगी तो कंप्लेन ही उसका स्टार्ट हो जाएगा, कुछ ना कुछ शिकायत ही करेगी। क्लियर? चलिए यहाँ से देखिए, However she had already seen me, जबकि वह पहले ही मुझे देख चुकी थी। And caught hold of my hand carefully cheerfully and said, और वह आकर के मेरे हाथों को पकड़ ली, बहुत ही प्रसन्नतापूर्वक मेरे हाथों को पकड़ ली और बोली, hey I am really excited, मैं बहुत ही खुश हूँ, ऐसा बोली। It's nice to meet old friend, old friend, तुमसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। ये मीना बोल रही है। What are you doing here, तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आप वर्ड मीनिंग पर भी यहाँ पर फोकस कर लेंगे ज़रा सा, मीनिंग जो भी है। और देखिए इसमें जो रेड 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 हमने स्पॉटेड किया है वो अच्छे वर्ड हैं, इसको आप लर्न कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए मीना की फ्रेंड मीना कहती है तुम यहाँ कैसे, मैं तुम्हें देख करके बहुत खुश हुई। आगे देखिए क्या होता है। I explain that I was in Bombay on official work, मैंने बताया कि मैं बॉम्बे में ऑफिशियल वर्क से आई थी। Then stay with me tonight she said, तो उसने कहा चलो ठीक है आज फिर मेरे साथ ही रहो तुम। Let's chat, चलो बातें करते हैं, कुछ गपशप करते हैं। Do you know that old wine, क्या तुम्हें पता है old wine and old friend and memory are precious and rare. क्या तुम्हें पता है वो पुरानी जो वाइन होती है, वाइन में शराब होता है, और पुराने जो दोस्त पुरानी जो यादें हैं कितनी कीमती हैं। देखिए आई कुडंट बिलीव it, अब मीना की दोस्त बता रहे मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। वाज this really Meena, क्या वह सच में मीना थी। I pinches myself had to be sure that it was not a dream. मैंने खुद को पिंच किया, मीन्स खुद को पिंच किया, चिकोटी काटा अपने आप को कि कहीं मैं सपने तो नहीं देख रही हूँ। But Meena was really standing there, लेकिन वास्तव में उस दिन मीना मेरे सामने ही खड़ी थी। Right in front of me, मेरे सामने खड़ी थी। जस्ट स्क्वीजिंग माई हैंड, मेरे हाथों को पकड़े हुए स्माइलिंग कर रही थी। एंड सेज, और बोली, she did look happy, means वह बहुत खुश दिख रही थी। In the three years she had been in Bangalore I had never once seen her smiling like that. Means पिछले जब तीन वर्षों से लगातार बंगलोर में रह रही थी तो इतना खुश मैंने उसको कभी नहीं देखा। यहाँ से देखिए, a few strand of grey in her hairs reminded me that years have passed. क्या कहा जा रहा है? A few strand of grey in her hair, उसके बालों के में कुछ ग्रे कलर के हेयर से मुझे याद आ रहा था कि that have year have passed means काफ़ी वक्त बीत चुका है। Here were few wrinkles on her face ना, तो उसके कुछ हेयर भी ग्रे हो गए थे, मीन्स बाल कुछ पक गए थे और उसके चेहरे पर कुछ रिंकल्स भी आ गए थे चेहरे पर। But the truth was that she looked more attractive than ever before, लेकिन वास्तविकता यह थी कि वह पहले से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और अच्छी लगने लगी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। I hope आपको स्टोरी समझ में आ रही है। अगर कहानी सुनने में मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो ज़रूर। आगे बढ़ते हैं। आप सब लाइक नहीं करते हैं और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे कि हाँ आपको कैसा लग रहा है। Finally I manage to say, अब देखिए अंत अंततः मैंने क्या कहा, मैनेज किया कहने के लिए आगे बढ़ी। No Meena, I can't stay with you tonight, नहीं मीना मैं आज रात तुम्हारे साथ नहीं ठहर सकती। I have to attend a dinner, क्योंकि मुझे एक डिनर को अटेंड करना है, डिनर पार्टी अटेंड करनी है। Give me your card and I will keep in touch with you, I promise. मुझे अपना कार्ड दे दो, मैं बाद में मैं तुम्हारे टच में रहूँगी, मतलब बाद में तुमसे संपर्क कर लूँगी, मेरा वादा है तुमसे। For a moment Meena looked disappointed, कुछ क्षण के लिए तो मीना बहुत ही निराश हो गई। Let's go and have a tea at least, she insisted. Insisted means बहुत जोर दबाव देकर मेरे से बोला कि चलो ठीक है कम से कम चाय ही पी लेते हैं। बट मीना it's pouring, मैंने कहा लेकिन मीना अभी तो पोरिंग में बरसात हो रही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैसेज पे बच्चों, देखिए फिगर में देखिए एक मिनट, हम्म, देखिए यहाँ पर अब मीना, मीना उसके फ्रेंड दो लोग हैं, दोनों लोग आपस में यहाँ टी स्टॉल पर चाय पी रहे हैं, बातें कर रहे हैं। यह उस बेगर की पिक है, बेगर की एक बच्ची है जो कि चैप्टर का नाम है बेगर्स। बेगर, इसी बेगर से मीना प्रभावित हुई है, अभी बाद में आगे पता चलेगा आपको। और यहाँ वर्ड मीनिंग है, इसको आप पढ़ेंगे ज़रूर। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो what, अब बातें चल रही दोनों में। So what we will buy an umbrella. जब मीना की दोस्त कहती है कि देखो मीना वर्षा भी हो रही है, मुझे कहीं जाना है जल्दी, तो कहती है तो क्या हुआ, we will buy an umbrella, चलो हम अम्ब्रेला खरीद लेते हैं, लेंगे। And then go to Grand Hotel, she said. बोली चलो अम्ब्रेला खरीद लेंगे और ग्रैंड होटल चलेंगे इसके बाद। We won't get an taxi in the rain, I grumbled. मैंने कहा कि इस बरसात में टैक्सी भी नहीं मिलेगी। So what we will walk. तो मीना कहती है तो फिर क्या हुआ, चलो हम पैदल चलेंगे। ठीक, यहाँ तक समझ में आई। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों।
आगे बढ़ते हैं बच्चों, देखिए मीना की जो फ्रेंड थी अब पहले जैसी नहीं है, अब बहुत खुशहाल दिखती है, बहुत ही प्रसन्न दिख रही है। तो मीना की जो दोस्त है वो इस अब बहुत ही सरप्राइज्ड है, आश्चर्य में है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि यह इतनी खुश हो गई, इतनी बदल गई ना। तो आगे की कहानी देखिए क्या होता है। I was surprised, Meena की फ्रेंड कहती है मैं बहुत ही आश्चर्य में थी। That was not the same Meena I had known, वह वह मीना नहीं थी जो मैं पहले की मीना को जानती थी, आज वाली मीना नहीं है, तो बहुत ही बदल चुकी है। Today seems ready to make any number of adjustment, वह आज तो ऐसे दिखती है कुछ भी किसी भी मामले में खुद को एडजस्टमेंट कर सकती है, लेकिन पहले ऐसे नहीं था। We reach the Grand Hotel drenched. Drenched means होता है बच्चों, ड्रेंच मतलब पानी से एकदम तर बतर हो जाना, भीग जाना। तो हम ग्रैंड होटल में एकदम भीगे हुए कंडीशन में पहुँचे। By then the only thought in my mind was to find out who and what had brought about such a change in pessimistic Meena. लेकिन तब भी मेरे दिमाग में बस यही था कि ये कौन सी बातें थी, क्या चीज़ है जो मीना को एकदम पेसिमिस्टिक से बदल दिया, पेसिमिस्टिक में निराशावादी से बदल करके एक खुशहाल बना दिया। And that I had no, I was quite curious, और मैं ये सारी बातें जानना चाहती थी, मैं इस जानने के लिए बहुत ही उत्सुक थी। I was quite curious mean जानने के लिए बिल्कुल उत्सुक थी। Tell me Meena, is there a Prince Charming who had managed to change you so? तो अब मैंने पूछ लिया कि मीना बताओ क्या कोई ऐसा प्रिंस चार्मिंग हो गया, मीन्स तुम्हारे साथ क्या ऐसा अजूबा हो गया कि तुम एकदम बदल गई हो। <clears throat> Sorry, आगे बढ़ते हैं। Meena was surprised by my opinion. अब मीना मेरी बात सुनकर के एकदम सरप्राइज थी। No there isn't anyone like that, she said. बोला नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। She smiled and then said a beggar change my life. वो मुस्कुराई और बोली एक भिखारी मेरे जीवन को बदल दिया, एक भिखारी ने मेरे जीवन को पूरी तरीके से बदल दिया। I was absolutely dumbfounded and she couldn't see. अब देखो मैं बिल्कुल डम फाउंडेड मतलब एकदम मूक हो गई थी, स्तब्ध हो गई थी, मेरे आवाज़ भी नहीं आ रहे थे कि यह सुनकर कि, कि एक भिखारी की वजह से वो बदल गई। ठीक, शी कुडंट सी, देख भी नहीं पा रही थी, एकदम डम फाउंडेड हो गई। <clears throat> Yes a beggar she repeated, तो दोबारा मीना ने रिपीट किया उसी बात को, हाँ एक बिगर ने। As if to reassure me, मैं तुम्हें रिश्योर करते हुए कर दी, मतलब वो मुझे, मीना मुझे रिश्योर आश्वासित करते हुए एकदम विश्वास दिलाते हुए बोली कि हाँ एक बिगर ने ही मुझे बदला है।
He was old and used to stay in front of my house. अब बताती है मीना क्या हुआ, कहती है वह एक बूढ़ा था जो मेरे घर के सामने ही रहता था, with five year old granddaughter, अपने पाँच वर्ष बेटी के साथ रहता था मेरे मकान के ही सामने। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब आगे क्या होता है, I used to give my left over to this beggar every day. Meena बताती है कि मैं लेफ्ट ओवर मीन्स होता है बच्चों बचा हुआ भोजन ना, तो मैं डेली अपने बचे हुए भोजन को उस बेगर को दे दिया करती थी, हर दिन दे दिया करती थी। I never spoke to him, कभी मैं उससे बात नहीं की थी। Nor did he speak to me, न ही वही मुझसे बात करता था। वन मानसून डे, एक दिन मानसून के दिन, मतलब बरसात के ही दिन, I looked out of my bedroom window and started cursing the rain. मैं अपने बेडरूम विंडो से बाहर देखी और बरसात को, वर्षा को कर्स करने लगी, मतलब बरसात को कोसने लगी, क्रिटिसाइज करने लगी, आलोचना करने लगी कि वर्षा क्यों होती है, मतलब बरसात को ही बुरा भला कहने लगी। ठीक, I don't know why I did that because I was not even getting wet. मुझे नहीं पता कि मैं ऐसा क्यों करती थी, लेकिन मैं भीगना नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने वर्षा को बुरा भला कहा। That day I couldn't give the beggars and that granddaughter the daily quota of leftover. और उस दिन मैं उस भिखारी को अथवा उसकी बेटी को बचा हुआ भोजन भी नहीं दी थी। They were hungry, I am sure. मैं श्योर थी कि वो उस दिन भूखे थे। However, what I saw from my window surprised me. लेकिन जो कुछ भी मैंने अपने विंडो से देखा सरप्राइज हो गई। The beggar and his young girls were playing on the road because there was no traffic. क्या देखी, वह भिखारी अपनी बेटी के साथ रोड पर खेल रहा था। क्यों? क्योंकि उस दिन बरसात हो रही थी और रोड पर कोई ट्रैफिक नहीं था, तो भिखारी अपनी बेटी के साथ रोड पे ही वर्षा में खूब खेल रहा था। दे वर लाफिंग, हंस रहे थे, क्लैपिंग, तालियां बजा रहे थे, एंड स्क्रीमिंग जॉयसली, और प्रसन्नतापूर्वक खूब चीख रहे, चिल्ला रहे थे। As if they were in paradise, मानो ऐसा कि दोनों स्वर्ग में हों। पैराडाइज में स्वर्ग। Hunger and rain didn't matter, उनके लिए भूख और वर्षा कोई मायने नहीं रखती थी। दे वर कम्प्लीटली ड्रेंच, पूरी तरीके से एकदम पानी से तरबतर थे, पूरे भीग चुके थे, बट टोटली हैप्पी, लेकिन पूरी तरीके से प्रसन्न थे। I envied their zest for life, मैं देखकर उनको जीवन से थोड़ी नफरत भी की। I envied their zest for life, मैंने उनसे जिलस रखा, मुझे नफरत हुई उनसे, जिलस हुई, ईर्ष्या हो गई कि वो इतने प्रसन्न कैसे दिखते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। That scene, यहाँ देखिए बच्चों, that scene force me to look at my own life. तो उस सीन ने हमको बहुत ही फोर्स किया कि अपने जीवन के बारे में भी मुझे देखने के लिए विवश कर दिया कि मैं कैसी हूँ। I realise I had so many comfort, मैंने महसूस किया कि मेरे पास बहुत सारे कंफर्ट मतलब आरामदायक चीज़ें हैं, मतलब कुछ भी कमी नहीं है। None of which they had, लेकिन उनमें से उनके पास कुछ भी नहीं है। मीन्स मेरे पास इतने सामान हैं, लग्जरियस लाइफ है, लेकिन उनके पास नहीं है, उन भिखारियों के पास तो नहीं है। But they had most important of all asset which which I liked, लेकिन उनके पास बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण संपत्ति है, बहुत ही कीमती संपत्ति है जिसकी मेरे यहाँ कमी है। कहने का मतलब उनके पास बहुत ही महत्वपूर्ण संपत्ति क्या थी कि वो खुश थे, जो कि मैं मेरे पास नहीं था। One which I liked, they knew how to happy with life it as it was. उन्हें पता था कि जीवन में कैसे रहा, खुश रहा जाता था। ठीक, एक बार फिर से मैं इसको समझा दूं बच्चों। मीन्स मेरे पास तो बहुत सारी चीज़ें थी, सुविधाएं थी, लेकिन एक चीज़ की कमी थी, खुशियों की कमी थी। और भिखारी के पास कुछ भी नहीं था, लेकिन वो सब बहुत खुश थे। तो मीना महसूस करती है कि कुछ न रहते हुए भी वो इतने खुश कैसे है ना। I felt, फिर आगे देखिए, I felt ashamed myself, तो मैंने अपने आप से बहुत ही शर्मिंदगी महसूस किया। Even I started to make a list of what I had and what I didn't have, जबकि मैंने कैलकुलेशन करना स्टार्ट कर दिया कि कौन सी चीज़ें मेरे पास हैं और क्या चीज़ें नहीं हैं, जो कि मैं ऐसा हूँ। मीन्स मेरे पास किस चीज़ की कमी है कि मैं खुश नहीं हूँ। I found I had more to be grateful for than most people could imagine. मैंने पाया बहुत सारी चीज़ें मेरे पास हैं जो कि लोग इमेजिन करते हैं, जो लोग पाने के लिए कल्पना करते हैं, वो सारी चीज़ें मेरे पास है। That day I decided to change my attitude toward my life. तो उस दिन से मैंने जीवन के प्रति अपना रवैया ही बदल दिया, अपना दृष्टिकोण बदल दिया। Using the beggar as my role model, और उस भिखारी को अपना रोल मॉडल बना लिया। After a long pause I asked Meena how long it had taken her to change. तो उसके बाद मीना के बताने के बाद, लॉन्ग पॉज के बाद, मीन्स मीना ने अपनी बातें कह दी, उसके बाद हमने कहा अच्छा ये बताओ तुम्हें बदले हुए कितना समय हो गया। आगे बढ़ते हैं। Once this realisation dawned she said, तो बताती है कि एक बार मुझे मतलब यह जब रियलाइज हुआ, it took me almost two years to put the change into effect. तो लगभग दो साल पहले की कहानी है, दो साल हो गया है मुझे बदले हुए, दो साल हो चुके हैं। As you know I was a chronic pessimist, जैसा कि तुम जानती थी मैं क्रोनिक मतलब समय के साथ थी, समय के साथ चलने वाली ऐसी निराशावादी स्त्री थी जो टाइम के साथ साथ निराशावादी, मेरी जो निराशापन है बढ़ती थी। क्रोनिक का मतलब समय के साथ बढ़ने वाली ना, तो समय के साथ बढ़ने वाली निराशावादी स्त्री या फिर लड़की थी, तुम तो जानती हो। ओल्ड हैबिट डाई हार्ड, और पुरानी आदत को मानना बहुत ही कठिन होता है। बट now nothing matter, लेकिन अब वो सारी बातें कुछ नहीं है। I am always cheerful and happy, अब मैं हमेशा खुश रहती हूँ और प्रसन्न रहती हूँ। I find myself in every small things, in every situation and in every person. मैं अब हर चीज़ में I find happiness, मैं हर छोटी बड़ी चीज़ों में खुशियाँ पाती हूँ, मीन्स खुश रहती हूँ। हर कंडीशन में, हर सिचुएशन में, हर पर्सन से खुश रहती हूँ। ठीक, आगे बढ़ते हैं। लास्ट लाइन है बच्चों, अब आगे क्या कहते हैं, did you give Guru Dakshina to your guru, I asked. तो मैंने कहा क्या तुमने अपने गुरु को गुरु दक्षिणा दिया? गुरु कौन है यहाँ पर? गुरु भिखारी को बताया जा रहा है। क्या भिखारी की वजह से जो तुम बदल गई, इतना अच्छी लाइफ जीने लगी, क्या उस भिखारी को, उस गुरु को, तो गुरु ही हुआ ना जिसके कारण आपके जीवन बदल जाए, तो समझिए बच्चों वो आपका गुरु ही है। तो वही कहती है मीना के फ्रेंड, क्या तुमने अपने गुरु को गुरु दक्षिणा दिया? No, unfortunately by time I understood things he was dead. तो मीना बताती है कि नहीं, दुर्भाग्यपूर्वक जब मैं कुछ समझ गई अपने आप को, उसके बाद he was dead, उसकी मृत्यु भी हो गई। मीन्स जब तक मैं अपने आप को सुधारती, उसके बाद देखा कि वह मर गया था। But I sponsor this granddaughter to a boarding school as a marks of respect to him. लेकिन हाँ, मैंने उसकी बेटी को एक बोर्डिंग स्कूल में डाल दिया है सारे खर्चे, अपने खर्चे से ना, यही मेरे लिए उसके प्रति सम्मान है। प्यारे बच्चों, स्टोरी ख़त्म हो गई, बहुत ही प्यारी स्टोरी थी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया तो लाइक कर दें वीडियो को ज़रूर, और सब्सक्राइब कर दें, और वीडियो को अपने फ्रेंड में, क्लासमेट में शेयर करना ना भूलना। चलिए आगे देखते हैं कुछ कंप्रिहेंसिव क्वेश्चन। कंप्रिहेंशन देख लेते हैं बच्चों। आंसर this question. Question क्या है? Who was Meena, what was strange about her. Means Meena कौन थी, उसके बारे में क्या अजीब बातें थी। तो Meena was an L I C girl, L I C अफसर, and she was always unhappy and pessimistic. ठीक, सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, how did the narrator know that Meena had change completely. पूछा जा रहा है नरेटर को कैसे पता चला कि मीना पूरी तरीके से बदल चुकी है। When the narrator met to Meena in Mumbai, she felt, she saw this Meena was so much happy and looking attractive. Then narrator know, knew, इसको नो का न्यू बनाए, then narrator knew that Meena had change completely. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
यहाँ देखिए बच्चों, डिस्क्राइब द सीन, एक minute, yes, describe the scene that Meena saw through the window. पूछा जा रहा है उस सीन को आप डिस्क्राइब कीजिए जो सीन मीना ने विंडो से देखा था। That the scene was, the scene Meena saw that was on the road, beggars was playing, crying, means enjoying on the road with her, with his daughter. Clear? एक बार फिर से मैं बता दूं, the scene was beggar with his daughter was enjoying on the road in monsoon season. Clear? ऐसे आप नोट कर लेंगे। फोर्थ नंबर देखिए, फोर्थ क्वेश्चन देखिए बच्चों, how did the transformation come about, means changing कैसे आई। कहा जा रहा है मीना में चेंजिंग कैसे आई, means when Meena saw from the window beggar was playing with his daughter on in the monsoon season very joyfully, cheerfully. Then Meena felt that a beggar, a poor man can be so much happy, then why not me? कहने का मतलब जब एक गरीब भिखारी इतना खुश रह सकता है तो मैं क्यों नहीं। From them, since then Meena became changed, तब से मीना बदल गई। ठीक, यहाँ क्या कहा जा रहा है, pick out some Meena's character traits before she decide to change her attitude toward her, toward life after complete transformation of her personality and add a few. कहने का मतलब बच्चों, कहा जा रहा है मीना बदलने से पहले कौन सी क्वालिटी रखती थी और बदलने के बाद किस क्वालिटी में आ गई। देखो बिफोर एंड आफ्टर है, पहले अनहैप्पी थी, बाद में चीयरफुल हो गई, प्रसन्न हो गई। फिर हमने फील कर लिया, पहले पेसिमिस्टिक थी, पेसिमिस्टिक मतलब निराशावादी, बाद में ऑप्टिमिस्टिक हो गई, मतलब आशावादी हो गई। पहले अलोन रहती थी, मैं एकांत एकदम फील करती थी, अब अमंग मतलब अब सबके बीच में रहना पसंद करती है ना। पहले सैड थी, बाद में हैप्पी हो गई। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कुछ और है तो बता देते हैं, बट आगे कुछ नहीं है इम्पोर्टेंट बच्चों। यहाँ देखिए लेटर है, डायरी है, आप फिल कर लेंगे। तो आज यहीं तक। आपको अगर अच्छा लगा हो एक्सप्लेनेशन तो लाइक कमेंट शेयर करें और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि कैसा है मेरा प्रयास।